फेस्बुक लाइब दे सारे दर्सकानू मेरे वहलो प्यार पड़ी सच्छिकार नवा टैम नवा दौर कैसा अगनेया नविया चेंजिज नवे तौर तरीके नवे तरीके देनाल जिन्दगी वसर कर रहे हैं असी सारे लोग तो 3-4 मिने पहला चल जिये जन्वरी फर्वरी चल जिये तो किसे ने एक्सपेक्ट नहीं कीता सब्का कि आनवाले चार मिने इस तरीके देनाल कटने पहन गए या इस तरीके दा टाइम लेके आऊगे कि दुनिया नू देखन दा या दुनिया चे रहन दा नजरिया बदल शुरू होके या थियूरी यह है कि शायद एक लेडी तो शुरू होके आज अल्मोस्ट हर कंट्री तक पहुंच चुक्या है मैं रिसेंटली जो दो कोविड मीटर वाला जड़ा एप है तो देख रहा है जिखा ते मिन्हों लगदा जिखा कि वर्ल्ड इक सो चैनवे कंट्रिया ने चलो इक दो उत्तो बाद वदियां भी तो मुच देख रहा जिखा कि वो कह रहें कि 200 कंट्रियां तक अल्रेडी यह व हुली हुली असी उस लेवल तक पहुंच गे वेदर विद दे न्यू प्लेंज फ्लाइट टाइमिंग काट गे हर तरीके दी सुविदा मिलगी हर तरीके दी एक्सपेरिमेंट्स एर ट्रेवल ते होने शुरू हो गे और आज उस सिच्वेशन दे विच्च आ गया के एर ट् चाहिए न करों चाहिए उपने मूलक या अपने देश आर आपने कार होना चाहिए आजर्स का इस पुझाले पछले दो हफद्ध हност हो सिरकार लनों जो तो लॉबड़ों चक्क्या गया आफिसी खुल गे बड़ी चंगी सिद रख भीको निखको निकलना शुरू कीता स्टूडेंट्स पुराने नमे कही यादे वीजे लगे हो या अज़े ट्रैवल नहीं कर सके हो कही यादे अमबैसी फाइला ने 4-4 मिने तो प्रोसेसिंग नहीं होई अमबैसी वलो कोई अपडेट नहीं हैगी कुछ नहीं हैगी मार्च चाहे ऑस्ट्रेलियन हाइक मेश्रा है कनेडियन हाइक मेश्रा कोई किसे तरह दी कोई भी आपडेट किसे अमबैसी वलोई नहीं मिली तो चंगी चीज है कि दुनिया वापस नॉर्मल होना शुरू होई किते ना किते जड़े डर सेगा शायद हलाता ने सरकम्स्टांसेज ने टाइम ने उडर लोग का दे मांचो कड़ना शुरू करता तो बहुत चंगी चीज है बिकास कि देना की लाइफ मुवस ओन तो इसेम वे लाइफ इस मुविंग ओन दो वर्ल इस कमिंग बाक तो नॉर्मल या कुछ चोटिया चीज है आड करके या सब्ट्रैक्ट करके जाहे मास्क लालो जाहे सैनिटाइजर्स लगालो या ओर इद्धा दिया चीजा सोशल डिस्टैंसिंग बहुत सारी चीजा साडे के इन्दे ना के जिंदिगी चोट चलेगी या रीसेटली किसे ना गाल कर रहा से गा देगे अर के दा सेगे सो जदो चाली प्या बंदे आदे नाल सिरफ तानू क्या जाए के तुसी चाहे कोई भी सोशल गैदरिंगा इस तवाद बंदे ना नहीं कर सागदे और इंडियन वेडिंग बिग फैट इंडियन वेडिंग सो सारी चीजा किते ना किते लागदा कि पता नी फ्यूच किते ना किते उन्हों उस इंटरनाशनल स्टुडेंट दी लोड पहला वी सी और आज भी है आज शायद पहला नालों जादा है कल्चर जड़ा किने आपां के मल्टी कल्चरल एजुकेशन या उनिवेस्टी या कॉलेज दे विच के कोई स्टूट्स इंडिया तो ने चाइना तो ने निपाल साउथ कोरिया ब्राजील सो जो दो वखरी वखरी कंट्रीज तो वखरे वखरे कल्चर दे स्टूडेंट्स तो ने कंट्रीज दे वेचने तो धे लर्न बडब आउटाईच अधर या बटैर कंट्रीज देर में वेस्ट्र देर फूड दिरर्सिंग सो वाड़ा कुछ सिखले से लिजुट कूछसुदाऌ या है तो को उल्चिस नो चलो 30 billion dollars, 30 billion dollars, Australia international student ता revenue पिछले साल से गा 50 billion dollars, जो ए वो amounts ने जेडियां उना धी economy च कॉंट्रिब्यूट कर दियाने, ए वो contribution international student देंदा जेडा उनुह पता भी नहीं हुंदा, आपने बहुत तो एक student दास पंदरा या डॉलर दे के किनदा कि मैं पढ़न जा रहे हैं जी, मैं इस country उस country चे उनिवर्स्टी, college दे वे चपड़न जा रहे हैं, अगला बड़ा खुश है कि मैं दास पंदरा या डॉलर इतो दे के जानना हूं, बहुत सारे students इदा देने, जड़ी first semester दी, या first year दी fees दे के, उस तो बाद उत्थ ही कमांदे ने, उत्थ ही कमांगे उ पैसे, उना colleges, universities नो fees पार दे, उना colleges, universities नो इस चीज दा कोई फरक नी क्योंकि उना नो तो revenue मिली रहा न, उस student नो किन्ना फैदा है, उस student किन्दा है कि मैं इक वरी पैसे इतो इंडिया तो लाए, दुझी वरी तो मैं आप ही उत्थ हो कमांगे नो देते, उस तो बाद उधी work permits, उस तो चाहे हो in terms of tax, tax pay करके उना पैसे मिल दे है, चाहे हो किसे दी property करायते लिन्दा है, rent पे करदा है, उस बंदे दिया किस्ता हो दिनाल जान दिया है, जोब दे विच कॉंट्रिब्यूट करदा है, क्योंकि आज भी कहनदे है कि student, international student जड़ा part-time कर सागदा, during his education, part-time work करन दी, जड़ी उनुपर्मिशन है, वी कें टेनली, ओ जड़ी पर्मिशन दे विच जड़ा हो काम करदा, उस तो चीप बंदा नी लाबदा किसे भी country आलो student contribute करदा, और आज colleges, universities दीजे तो सी साच मननो, जिनने के पंजाब दे student, या जिनने के पंजाब दे agent काले ने के फ्लाइटना शुरू होन, और student बाहर जाना शुरू करे, जाके पढ़ाई करना शुरू करे, student तो अपनी जिंदिगी दा है क्योंकि उन्हें वो सुपने स जाए होई है कि मैं Canada, Australia, America, UK, New Zealand उत्थे जाके रहूँगा, पढ़ूँगा, पकालनू पका होँगा, agent, consultant ओधा एक revenue source है, ओधा कारोबार है, क्योंकि जदों तक ओ काम नहीं चलेगा, ओ काम नहीं करूँगा तो ओनू भी अपने offices दे, किष्टा ने, चाहे कराई ने, चाहे Australia, the top universities, Canada, the top colleges, they are all suffering, they are all wondering के कदो ही सारा कुछ शुरू होगा, because उना कोल भी revenue दा हो, और कोई source नियेगा, आज पंजाब दा स्टूदे था, पंजाब चुब है के फिर कुछ कर सागदा, किती बाड़ी दे बेचा अपने मापे होदा, हाथ वटा सागदा, कुछ होर कारोबा कर सागदा, बट, वो colleges, universities देखो होता, होर कोई तरीका नियागा, पैसे कमान दा, टेड़ा domestic student है, उदी fees दा, structure, international student नालो, हमेशा ही काट रहा, और उदे बेस दे उत्ते, सर्वाइव नहीं कर सकती हैं, बहुत सारी है, colleges, universities, कही, colleges, universities, Canada दे वेचे जापा गल कर लिए, Australia जापा गल कर लिए, उनना था, बेन, revenue, international बच्चे तो हैं, और पिजा-पिजा, परसेंट तक, सतर-सतर परसेंट तक, जेड़ा student, total student population दा है, वो international student है, सो हर पास्यों, हर तरीके दिनाल, हर government को दी कोशिश है, कि किसे ना किसे दिरका है, तरीके, ए फ्लाइट्स, ए आना जाना, students दा पहुंचना, जल्दी तो जल्दी शुरू है, जे तुसी, Ministry of Home Affairs, इंडिया दी notification पढ़ो, जो पिछले हफ्ते वना ने कड़ दया है, तो उनना ने इंटरनाशनल स्टुडेंट दू भी, mandatory traveler च रख्या, मतलब उननु भी, एक importance दिती गई है, कि एधी पढ़ा इख्राब होनी है, जे ने किसे कॉले दे विच, एधे कोल, confirmed enrollment है गिया, जेनू अप Australia, COE या, Canada दे विच, letter of acceptance कालन ने, कि जो दो इस सारी चीजां हो केंदे, तो आडे को लेना चो कुछ भी हैगा है, you are eligible to travel as soon as flights start, so, बहुत सारी चीजा, बहुत सारी चीजा नू सामने राकते, information एह है कि जिस दिन जदो सारा कुछ ठीक होंदा दे से, वो तो सब तो पहला traveler जड़ा होगा होगा, which is student भी शामल होएगा, student तो बिना फ्लाइट है, student त At the same time, जे पिछले आपा दो minutes देखिए, तो बहुत सारी चीजा देखनों मिलनी है, बड़े सारे agents, consultants ने किया कि apply ना करो, कुछ हो नी रहा, बहुत सारे ने किया कि apply करो, visa लवा के दिनने आ, ये कार के दिनने आ, देखो best possible ways तो आड़े तक information पहुंचन देना, मैं अगगे अभी कई वरी दासदा, कि ठीक है, social media एक platform एक जरिया हैगा, quick news दात्व, फटा फट खबरा मिल जांदी है, पटा फट खोले है, जी देख्या, फलाना बंदा लाइव होगा, फलाने बंदेने अपने facebook ते आ, notification पाती, पढ़ लो, सुन लो, देख लो, जिते जिननक टाइब अपा facebook या instagram ते लाने है, जी अपा हर दूजय दिन, तीजय दिन, Canadian Immigration दी website है, cic.ca, Canada.ca, उनु खोलो जार, उनु खोल के पांजमेंट, international student है, सिरफ student दा column जड़ा हैगा, उदेख चल जो, जे कोई भी news, कोई भी update है गिया है, वो उत्ते ही दिस जड़ी ता नो, कि यो कहरे वीजा प्रोसेस करना है, उनु जे में, पिछ्छे जे रीसेंट ली न, cic दे उत्ते, एक notification आई के, फाइल्स दी, जड़ी प्रोसेसिंग है न, student दी, वो फाइल्स दी, प्रोसेसिंग सस्पेंड करती, 9 जून तक, इन्नी मही तो लाया के, इन्नी 9 जून तक, जड़ियां सही है, उनना थी प्रोसेसिंग SUSPEND होगी, बड़े फॉन आने शवर्ग है के, पाजी आरो, सुने मैं, Facebook मैं, किसे ने कोई, कह रहा है सेगा, के वो फाइलां करती है, तो इह फाइलां करती है, मतलु फाइलां कितना Estadoension ow दढ है, जडी फाइल, अम बैसी दे वेचे चलेगी यह उता है डिसीजन ही अंदा है डिसीजन दो तिन तरीके दा यह वीजा दे दूगे यह वीजा रिफ्यूज कर दूगे यह तो इहीं विड्राव कर लोगे यह बड़े रेर केसा दे वेचिकाई वरी होया है अबैसी चुपरानिया गला जे कर लिए पी आर दे टाइम थे या फाइलां सस्पेंड होगी है सो के दे लिटल नॉलेज इस डेंजरस थिंग सो उस्टूटन नों भी बिचारे नूं उनना की पता सी राबजा ने उन्हें कित्थे पढ़ लेया के फाइलां सस्पेंड होगी है एक इंग्जाइटी क्यों उन्हों आपनों बड़ी कपरा हो एक एरे वीजा रिफ्यूज हो गया वो सस्पेंड ना लो यह सुस्पेंड था मतलब किते एतनी किता वीजा ही रिफ्यूज हो गया मेरा सो बैस्ट बैस्ट ऑप्शन इस कि आप जाओ सी एई सीचीदी वेबसाइट दूज्जे दिन तीज़े दिन देख लो यार दस मिं बट उन उत्ते जो लिखे आया ना कई वरी ओ लेंगवेज इतना दिया कि नहीं समय लाग दी बड़ा सोखा यार गूगल ट्रांसलेटर खोलो गूगल दे उत्ते जाओ उन्हादा पूरा पेराग्राफ चुक के भी टाइप करके उत्च पा दोगे ना तो ट्रांसलेटर हो करके वेबसाइट है यूके होम ओफिस पालो उना दी भी वेबसाइट ताटे सामने आ जो कि बड़ा सोखा काम है यार दस मिंट पंतरा मिंट दूज्य दिन तीज्य दिन लालो सौरा दिन भी तहीं फेस्बुक ते टिक टॉक ते इंस्टाग्राम स्नाप चैट देखो सही क इतना टाइम आपएड़ा चीज़ा दे वेस्ट करते और बाहर जाड़ा तो सिरफ इंफोर्मेशन जड़ी फेस्बुक दे उत्ते को दूज्य बंदा तीज्य बंदा हो के बोल रहे है ओही तो आनू समय लाग दिया कि आई दी गाल सुनलो सौखा काम मैं मेंत नहीं करनी ब पंदरा मेंट जड़े आपा किसे हूर सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म नू देनने जे आप इना वेबसाइट नू दे लिए ना तसा नू कहे नू पहली गाल ता पुछन दी लोड़ना पवे दूजी गाला कि जड़ी जब बेवकूफ बनना बांदो जागे जो की शुरू यह चीजा आप पढ़ लो यार आप देख लो ओदेनाल चांसेज प्रॉबिलिटी यह बहुत ज़्यादा बात जान दी कि तो आ नू किलारिटी होगी कि मैं किस दिन किस तरीके कि थूदी अपलाई करना कितना मैं जा सागदा कदो मैं जा सागदा जे मैं जाना मैं की रूल दे तोर तरीके इस सारा कुछ काफी कुछ चेंज होएगा आज जे रीसेंट ली गल कर लिए बहुत सारी अमबैसीज ने जड़ी जड़ी जड़ा कैनेडा ने प्रोसेसिंग रोकी हुई है औस्ट्रेलिया दी किसे भी ऑन्शोर एप्लिकेशन दी कोई भी रिजल्ट नहीं सो जड़ो इस सारी चीज़ा हो रही है हो था बड़ा वी एफैस सारे हजे तक बांधने रीसेंटली सुनननों मिलिया सेगा कनफर्म्ड नीउस नहीं है कि किसे सोर्सेस तो मैंनों पता लगा से कि शायद कैनेडियन वी एफैस दी कुछ ट्रेनिंग चाल रही है जड़ी स्टाफ अपरेशन वाली टीम में दाशरी चीज़ा कि सर है पाई डी जनरेट नहीं हो रही है वो था बढ़ा सिंपल क्लेर कट मीनिंग है कि इंटर्नल लेवल थे उनना दे सिस्टम्स दे विच उनना दे प्रोसीजर्स दे विच मेजर चेंज़ चल रहे ने और मेजर चें कर दे बिल्कुल हो सागदा क्यों नहीं हो सागदा कल राउस्मेंट होई है कि अमर नादी यात्रा एक्की जुलाई तो शायद शुरू कर रहे है पंदरा दिन लई हो दे विच जड़ी डॉक्यमेंटेशन चाहिए दियो दिच मेंडेटरी है कि एक नाल तो अनू कि मेडिकल अप्रूव हो गया तो यह अग्ये जा सागदा हो और की चेंजिस हो सागदे ने बहुत ज्यादा चांसेज ने कि पिच्छे एक युरिवर्स्टी ने दस्या कि असी सप्टेंबर इंटेग दे विच भी इंफाक्ट कानड़ा दा कॉलेज से गाई क्मिनुटी कॉल एक दम रत ooh रात उसी एक्सपेक्ट नीकर सकते के घार बच्चा दो जार बच्चा यार बच्चा यारं पांच यार बच्चा कि से कॉलेज यू़स्टी पाठता है ते उ सारा ना सारा कथा यह आकर दोगे कि हा जी आजों जी सारा कुछ थीका नहीं इन्दा नहीं होगा प्रदानमंत्री साब ने भी क्या जान है ते जहान है तो उससे तरीके दे चाल दे तुसी एक स्पेक्ट तरी कर सकते कि कल तो परसो तो सारा कुछ ठीक हो जोगा बड़ा नॉर्मल कोश्चन है कि पाजी वी एफेस को दो खुलूगा मैं कमेंट्स बांध कीते हुए है बट कमेंट्स दे विच भी जरूर हुन तक किसे ने किसे ने पूछ ले आना कि वी एफेस को दो खुलूगा बड़ा रेगुलर मैंनो मैसेज आनदा है दूजा कि पाजी मेरी फाइल फर इवरी दी लगी हो या की बढूगा हो दा देखो तो यह मैंनो इकर ही पुछलो तुसी मैंनो दासर ही पुछलो हजे आरर ही पुछलो हजे तक वी एफेस किसे ने भी एए अनाॉसमेंट नहीं क किती कि आपा कदों खुलांगे एक्सपेक्टेड है कैनेडा वी एफेस 21 जून तो खुल जाएगा उस्ट्रेलियन हाइट मिशन अस्ट्रेलियन अमबैसी आज दी रेट चिडियां ऑन्शोर अप्लिकेशन ने जड़े लोग ऑस्ट्रेलिया चने या कैनेडा दी अमबैसी जड़े लोग चनेडा अपनी वीजा एक्सटेंशन पारे ने अपनि उत्थे ऑंशोर अप्लिकेशन दे वीच कुछ चेंज प्रोसेस दा कुछ चेंज वीजे दा पारे ने उसार्यादा रिजल्ट्स आ रे ने उसार्यादी प्रोसेसिंग हो रही है on the other hand कोई भी application जड़ी इंडिया तो नवे सिरे तो पाई जा रही है उन्हाँ अब कुछ भी हजे तक process नहीं हो रहा क्यों नहीं हो रहा हुमें था नूँ अल्रेडी पहला दास्ता कि changes expect करो चाहे हो medical देवेच changes ने चाहे हो biometrics देवेच ने रिसेंटी काल दी है परसों दी ही news है कि कैनेडा ने temporary worker जन्हों वर्क पर मेटाला temporary agriculture worker है शायद ओनू biometrics तो exempt करता जन्हों जन्हों कैनेडा स्टूटड वीजर बारे थोड़ा बहुत भी पता है कि biometrics mandatory ही कैनेडा दे विचे पिछले एक साल तो हुई है बायो मेट्रिक्स करके इन्हों स्प्रेड हो उन्दा डार है कोविड तो स्प्रेड हो उन्दा डार है तो बायो मेट्रिक्स बांद करना भी immigration लई बैसियां लई कोई वड़ी गाल नियागी यू यू कैन एक्सपेक्ट के काल नो आनौस कर दें कि शायद student visa दे वेच भी अगले एक साल ले ऐसी बायो मेट्रिक्स बांद कर रहे है मेभी ऐस्टेलिया कैनेडा पहुंचन दे उस बच्चे दे बायो मेट्रिक्स लित्ते जान कुछ भी हो सागदा सो इच एड एवरी immigration, government, embassy आ they are also working किस तरीके दा न्यू नॉर्मल होए किस तरीके दे ना स्टूइन अपना वीजा अपलाई करे किस तरीके दा बायो मेट्रिक्स होन recently Europe दी किसे embassy ने कहा कि उन्हाने बायो मेट्रिक्स मिशीन हो जी मंगाई है कि लोका दे कार्जा जाके बायो मेट्रिक्स कराया करनगे किनाक फीजिबल है किनाक बजट होदे विच लागदा immigration दा, embassies दा इस सारिया चीजां भी हर embassies नो देखनिया पहन गया फिर decision लिता जाओगा rules, regulations एवी question regularly पुछा जाता है कि पाजी हून रूल की ने Australia दे, हून रूल की ने Canada दे, देखो जित्ते बांदो इसी ना, अजे उत्ते ही खड़े है चाहे हो SDS है चाहे हो SSVF है चाहे हो UK दा Tire 4 वीजा, किसे भी तरीके दा, कोई भी change हाजे तक rules और regulations दे वेचन नहीं होया और ना ही किते कोई इदधी expectation है गी है थोड़ा ज़र revise कर लिए उना rules नू, regulations नू क्योंकि मैंनू रोज message, रोज what's है पांदा ते मैं कोशिश हुन दिया के जवाब दमा पड़ सारे नू जवाब नहीं भी देते जान दे So rules, Canada, SDS same rule है जी इक साल दी फीज GIC नाल ट्रांसफर अपना अपलाई कर देओ वीजा कोई होड शर्त नहीं चाहिए और उनू कोई होड कुछ नहीं चाहिए था किसे भी Canada दे college, university ज़र मिशन ले लो आत इन शर्तत ता डेते ही लाग़ों दिया ठिले है तुछ साल दी फीज नी दे रहे हैं चे मिनदी फीज दे रहे हो या GIC नहीं दे रहे हैं सिरफ फांड शोग आरे हो तुछ non SDS दे विच आपना वीजा अप्लाई कार देओ जन्रल केटेगरीच अप्लाई कार देओ वीजा सक्सेसरेट और विच भी बहुत वदिया और किसे तरह दी कोई प्राउलम नियगी सो बोटा मोटा कोई रूज रेगुलेशन कैनेडा दे विज्जे गाल कर लिए नहीं चेंज वाया हां कुछ कॉलेजिज युनिवर्स्टी ने अपना लिजिबिल्टी क्राइटीरिया जुरूर कटा आता कि जिए कोई सेक्सी लिन्दा सी ओकेंदा यार मैं 21,5 जाले ले लाँगा जिए कोई साध्योच भी जाले ले लाँगा बच्चा जो जो जिए दो किनदे हैं ना कि डिमांड दे सप्लाई वाली गाल ला है ऐसे बेरी सप्लाई रुखी होई है तो अपने आप दिमांड क्र अलाई eligibility criteria कॉल जाए उनिवर्स्टिया दे होली होली थल्ले आ रहे ने या अंदे रहेंगे coming to Australia आज भी सेम ओही तरीका SSVF countries नू colleges universities नू दो ना नू दो वक्रे वक्रे categories चिराक के level दिते होया assessment level one two and three so जदो वह तिन levels दे वेचे इंडिया जित्थे बांद होया सीगा जिस दिन lockdown level 3 दे वेचे इंडिया आज भी उससे level 3 दे वेचे expectations बहुत नहीं देखो expectation के वीजे बड़े लगने आ हुन कई students कई agents कई लोका ने के पाई हुनता वीजे बड़े लगने जदो काम शुरू हो गया future है के ने देख्या कोबिट देख्या सी किसे ने कई कुछ अदाद है जड़ा expectations ने जड़िया साधिया उमीद है के सानू हाँ भी वदिया होगा वी economies हर country दी जे डिस्टर्ब होई है तो बूस्ट करनों भी कुछ ना कुछ ता करना ही पहना so expectations सारे नूँ एगी है चाहे हो student है चाहे agent है चाहे हो colleges universities ने के चंगे लेवल ते वीजा देनगे चंगी प्रोफाइल नूँ वीजा देनगे so ओधे वी expectation है कि इंडिया नू assessment level 3 तो चाहे टूच पादेन एक बहुत ज्यादा optimistic बंदा से का मेरी गाल हो रही सी कि ते ओ के लड़ा पाजी इंडिया नू तो assessment level बांच पादेन है ना ने चो लो मिननू personally उमीद का test चीज दी बट पादेन बहुत चंगी गाला है for everybody in India all the students who want to go all the parents जेडे चांदिया क्योंना दे बच्च ऑस्ट्रेलिया दिया चंगी है उनिवरस्टी स्कॉलेजिस चेपड़न पादेन बहुत चंगी गाला है जे नहीं का assessment level 3 ता है गई है 3 दे सा अपने वीजे अपलाई करो level 1 दी यूनिवरस्टी जानने हो थोड़ा documentation काट चाही दिया 2 या 3 जानने हो सेम हो ही procedure अपन फंड देओ अपनी OSHC देओ medical कराओ so everything is still the same कुछ चेंज नहीं होया coming to UK टायर 4 जेस तरीके दना आल टायर 4 उनने शुरू कीता सेगा 2008 दे विच आज भी ओही रूल्स ने कोई लंबा चोड़ा हो देवे चेंज नहीं होया आयल्स दा पहला शायद विदाउट आयल्स चालदा सेगा आयल्स उनने कार देता साथे पांच इच तो आज दी डेट चाहे तुही प्लस टू पास हो चाहे तुसी ग्रेजुएट हो जे तुहादे 5.5 इच हैगे है तो कोई से तरह दी कोई प्राब्लम नहीं तुसी अपन वीजा अप्लाई कार साथ देओ विदाउट आयल्स भी वीजा अप्लाई उनना विदाउट आयल्स भी अप्लाई कार देओ जित्थे तुसी वीजा चड़े सेगे जित्थे तुसी अमबैसियां दे रूल्स रेगुलेशन लॉकडाउन तो पहला चड़े सेगे न आज उत खौत सारिया चीजां दे चेंज़े होनगे बट वें देवल भी अनॉंस्ट ओदो ओना दी शोर्यटी है उनी देर तक सिरफ एजंप्शंस ने expectations ने कि एद्दा हो जुगा ते एद्दा हो जुगा ते एद्दा हो जुगा ते on the other hand साथ the offices we are open but please कोई भी student कोई भी बंदा बिना appointment दे किसे भी office visit ना करे appointment बना ली तुसी online जा सागदे हो online जाके website दे होते appointment बना सागदे हो देखो दो तेन तरह दा student है जड़ा office विजिट करदा है अपा गल कर लेने जे तुसी already साथ नाल enrolled हो currently enrolled student जड़ा हैगा वो अपनी ब्राच दे विच जड़ी ब्राच दे विच तुसी enrolled हो उस ब्राच अपने counselor दे नाल या ब्राच manager दे नाल गल करके विजिट करो जे तुसी जड़ा हो दे तो time लेके विजिट करो सेकंड़ी जे तुसी नवा case सानु देके जाना है कि पाई मैं अपने document देने है और किसे country लिए apply करना है सब तो वजी है तरीका कि online जाओ साड़ी वेबसाइट दे होते online जाके website तो link सामने लिंक सानु सामने देश जूगा उस link दे होते click करो अपनी appointment बुक कर लो पहला असी टेलीफोनीकली तो अडेनाल गल करांगे जो मा होला है पब्लिक ट्रांसपोर्ट हजे भी बांदा है ठीका है असी नहीं चांदे कि किसे इतना द रश किसे भी ऑफिस चपाईए तो टेलीफोनीक अपॉइंटमेंट तो अडेनाल जो तो बुक होगी तो जेडी ब्रांच ली तुसी अपॉइंटमेंट बुक करोगे उस ब्रांच तो एक कांसलर तो अनु उस टाइम ते उस दिन ते कॉल करोगे उस कॉल तो बात वालू य लिजबिलिटी की है, की तुसी लिजबल हों उस्ट्रैडिया, कैनडा, यूएस से, यूके अपलाई करने हैं, जे तुसी लिजबल हों सारा कुछ ठीक है, फेर अनु लिदेन दे विच देता जाओगा, जो तो तुसी उस ऑफिस उस ब्रांच दे विच विज़ेट कर साग देऊ पर दास देना हजे तक किसे भी एंबसी किसे भी वी एफएस ने कोई किसे तरह दी प्रोसेसिंग स्टार्ट नहीं की थी जे तो अडिया फाइला चनवरी फरवरी मार्च तो भी लगे आई हैं वो फाइला उद्द दिया उद्द ही अड़ी एंबसी च पही हैं बहुत स तक तो अड़कोल बायोमेट्रिक्स करान दी कोई प्रोवीजन नहीं हैगी के तो कदो कराना कितो कराना जदो तक वो कुछ अनौंस नहीं कर दे तो सिरफ जड़ा कामता डायस विल्य हो सागदा दाट इस ओफर लेटर्स युनिवरस्टी देनाल जड़ा काम है उनों तुस सो जो तो उनने सप्टेंबर इंटेग वी ऑनलाइन पड़ा अंतर डिकलेर करता है तो तुसी सप्टेंबर इंटेग दे विच जे फ्लाइट्स शुरू हो वी जन्दिया तो शायद तुसी इंडिया बैके कार बैके ही पड़ोंगे ऑनलाइन यहां जे तुसी ट्रैवल भी कर जानने हो और जे कॉलेज ही ऑनलाइन हा जेता को पड़ा रहा है तो तुसी कैनड़ा हो तुसी इंडिया हो तुसी ऑनलाइन ही पड़ोंगे इस सारी हैं चीज़ हैं इस सारी हैं डेकलरेशन होली होली एवरी डेविड टाइम अमबैसी इंडिया ने डिकलेयर कर रहे हैं जिद्धा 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 अनॉसमेंट सुन दिया हैं विल ट्राए कि तो आनो दी अपडेट दिती जावे बड़ जिवे कि मैं पहला क् अपडेशन हो सब तो वदिया सोर्स फेस्बूक या यूट्यूब नहीं हैं सब तो वदिया सोर्स उनना अमबैसीयां दी वेबसाइट हैं CIC-Australian Australia the e-com.me.gov UK the home office the website इना साइटा दे जाके इंफर्मेशन लेलो सब तो वदिया और सब तो फर्स्ट हैंड और सही जानकरी मि जोड में में तेंग इस प्लीज स्टे सेफ अजेवी कार रहो बहुत कुछ खुल गया बहुत कुछ चलना शुरू हो गया बट किते ना किते उस प्रेड दा जड़ा रहा है वह जेवी उद्दा उद्दे ही है जिननी प्रिकॉशन अशी लह साग़े है उन्ही प्रिकॉशन भी को जन्दा वायरिस थी पावर्ज कट जन्दी है जिननु के नहीं है मैं बोता डॉक्टर नहीं है गा पर जिनियाक पढ़िया या सुनियास नहीं अगला उससा आपना दास ना पया मेजर थेंगे स्टे सेफ तुसी साथ डिकॉल विजिट करना चाने हो प्लीज बिना कि किसे अपॉइटमेंट दे बिना किसे जांकारी थे साहनु साथ एकुल विजिट ना करो अपनि ऑन-लाइन या साथ इफोन नंबर तेो आपने के आपन में में एक थो गकार्ट बन में एक सू स्तार्ठ ञें में एक पवां करो टाइम लेके तिए ओंकारें साथ युल विजि चाहे ऐस्ट्रेलिया है, चाहे कोई भी कंट्री है ही है, तुसी भी प्रसेस कर साख देो, VFS, इमिग्रेशन, बांदने, जिद्धन खुलूगिया, जदो खुलूगिया तो अनोधी जानकरी देती जाओगी, शुक्रिया जी, बहुत बहुत तानवाद, अपना ख्याल रखो, सद्रीकारा